हे गाइस, आज हम DFA का minimization का दूसरा एग्जांपल देखते हैं, ठीक है। तो ये हमें DFA दिया गया हुआ है, इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्टेट्स है, करेक्ट। इसे हमें मिनिमाइज करना है, ऑल राइट। तो इसका पहले ट्रांजिशन टेबल बना लेते हैं। तो अपनी स्टार्टिंग स्टेट ए है, इसके अंदर अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, ठीक है, और इनपुट वन आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट सी में, ओके। अगर उसके बाद स्टेट बी आता है, उसके अंदर अगर हमें इनपुट जीरो मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, उसके बाद अगर इनपुट वन आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट डी में। स्टेट सी में क्या हो रहा है, अगर इनपुट आ रहा है ज़ीरो तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, और इनपुट आ रहा है वन तो हम जा रहे हैं स्टेट सी में। ऑलराइट, स्टेट डी में क्या हो रहा है, इनपुट आ रहा है ज़ीरो तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, और इनपुट आ रहा है वन तो जा रहे हैं हम स्टेट ई में। और स्टेट ई में क्या हो रहा है, इनपुट ज़ीरो से जा रहे हैं हम स्टेट बी में, और इनपुट वन से जा रहे हैं हम स्टेट सी में। ऑलराइट, तो ये हो गया अपना ट्रांजिशन टेबल। तो अभी हमें इसे मिनिमाइज करना है to its equivalent DFA with less number of states, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ये अपना जो ट्रांजिशन टेबल है इसको हम पहले इसका इक्विवेलेंस चेक करेंगे। तो यहाँ पे हम जीरो इक्विवेलेंस चेक करते हैं। जीरो इक्विवेलेंस मतलब हम स्टेट्स को डिवाइड करेंगे इंटू टू सेट्स। यहाँ पे ये नॉन फाइनल स्टेट्स है ए बी सी डी और ए बी सी डी, और जो ई है वो एक फाइनल स्टेट है, ठीक है। तो इस तरह से हम इन्हें दो ग्रुप में डिवाइड करेंगे, ए बी सी डी ये नॉन फाइनल स्टेट्स है और ई एक फाइनल स्टेट है। ऑलराइट, अभी इसके बाद हम चेक करेंगे वन इक्विवेलेंस। वन इक्विवेलेंस कैसे चेक करते हैं, तो वन इक्विवेलेंस में क्या हो रहा है कि हम हमारी स्टेट्स को कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि ए और बी को हम कंपेयर करेंगे बेस्ड ऑन their input, वो कौन सी स्टेट में जा रहे हैं, ठीक है। तो let's say हम ए और बी को कंपेयर करते हैं ऑन इनपुट ज़ीरो, ठीक है। अगर हमें इनपुट ज़ीरो मिल रहा है और इनपुट वन मिल रहा है तो हम कहाँ पे जा रहे हैं, तो स्टेट ए में अगर हमें इनपुट ज़ीरो मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, और स्टेट बी में अगर इनपुट ज़ीरो मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, ठीक है। तो क्या बी और बी एक ही सेट के अंदर है? हाँ, यहाँ पे है, बराबर सेम स्टेट है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इनपुट वन में क्या हो रहा है, इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट सी में, और इन स्टेट बी हम जा रहे हैं स्टेट डी में। क्या सी और डी एक सेट में है? यस, सी और डी भी एक ही सेट में है यहाँ पे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ए और बी इक्विवेलेंट हो गए अपने। What about B and C, let's compare. तो let's say B और सी, इनपुट ज़ीरो और वन के लिए हम चेक करते हैं, ठीक है। तो अगर स्टेट बी में इनपुट ज़ीरो मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, इनपुट स्टेट सी में अगर ज़ीरो इनपुट मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे सेम सेट में जा रहे हैं। और इनपुट वन से हम कहाँ पे जा रहे हैं, डी और सी में, डी और सी में। क्या डी और सी एक ही सेट में? यस, सी और डी एक ही सेट में, तो ये भी इक्विवेलेंट है, बी और सी भी इक्विवेलेंट है, fine. What about C and D, अभी हमें कंपेयर करना है सी और डी को, ठीक है। तो let's say zero and one, यहाँ पे सी और डी को हम कंपेयर करेंगे। इनपुट ज़ीरो मिलने के बाद सी से हम जा रहे हैं अपने बी में, और इनपुट ज़ीरो से हम जा रहे हैं इन स्टेट डी बी में, तो बी भी सेम स्टेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। व्हाट अबाउट इनपुट वन, यहाँ पे हम जा रहे हैं स्टेट सी और स्टेट ई में, स्टेट सी और स्टेट ई। क्या स्टेट सी और ई एक ही सेट के अंदर है? नहीं, स्टेट सी इस सेट के अंदर है, स्टेट ई इस सेट के अंदर है। इसकी वजह से सी और डी जो है ये, ये इक्विवेलेंट नहीं है, ठीक है। इसकी वजह से हमने ए बी सी को एक सेट के अंदर रखा है और डी को एक नए सेट के अंदर रख दिया, तो ये हो गया अपना वन इक्विवेलेंस, ठीक है। अभी हम चेक करेंगे इसका टू इक्विवेलेंस क्या है। टू इक्विवेलेंस कैसे चेक करेंगे? सेम मेथड, लेकिन इस बार हम कंपेयर करेंगे वापस से ए बी सी को, और एक दूसरे से कंपेयर करने के बाद हम चेक करेंगे कि क्या इनके जो आउटपुट स्टेट्स है वो एक ही सेट के अंदर है या नहीं, ठीक है। तो लेट्स कंपेयर, अभी कलर चेंज कर लेते हैं, लेट्स यूज ब्लू, ठीक है। तो अभी हम कंपेयर करेंगे ए और बी को वापस से, ए और बी, ठीक है, इनपुट ज़ीरो एंड वन, बराबर। तो अगर इनपुट ज़ीरो में स्टेट ए से हम जा रहे हैं स्टेट बी में, कोई प्रॉब्लम नहीं, और हम स्टेट बी से जा रहे हैं स्टेट बी में, तो यहाँ पे तो कोई इशू नहीं क्योंकि वो एक ही सेट के अंदर है, बराबर, बी इसी सेट के अंदर है। व्हाट अबाउट इनपुट वन, तो यहाँ से हम जा रहे हैं स्टेट डी में, बराबर, नहीं सॉरी, ए से जा रहे हैं हम स्टेट सी में, ठीक है, और बी से हम जा रहे हैं स्टेट डी में। क्या सी और डी एक सेट के अंदर है? नहीं, सी यहाँ पे है, डी इस सेट के अंदर है, तो अलग अलग सेट के अंदर है। दैट्स वाई ए और बी इक्विवेलेंट नहीं है, ठीक है। तो ये हम ए और बी को अलग अलग सेट में डिवाइड करेंगे, ए यहाँ पे रहेगा, और अभी हम अगर कंपेयर करेंगे ए और सी को, तो दोनों में आप देख सकते हैं यहाँ पे इनपुट जीरो से हम एक ही स्टेट के अंदर जा रहे हैं, B B C C, that's why A और सी इक्विवेलेंट है, बराबर। तो हम ए और सी को एक ब्रैकेट में रखेंगे, बी डी ई इनको हम कंपेयर किसी के साथ कर नहीं सकते क्योंकि सिंगल सिंगल एंटिटीज है, बराबर। ऑलराइट, अभी हमारा जो थ्री इक्विवेलेंस है उसके अंदर अगर हम वापस से हम ए और सी को कंपेयर करेंगे सेम मेथड से, तो हम एक ही सेट में जा रहे हैं और एक ही स्टेट में जा रहे हैं बी और सी में। इसकी वजह से ये जो टू इक्विवेलेंस और थ्री इक्विवेलेंस हमें सेम मिल गया। तो जब हमें सेम मिल जाता है तो हम स्टॉप करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अभी जो इक्विवेलेंस स्टेट हमें मिल गई है यहाँ पे, ठीक है, ए और सी, इनको हमें कंबाइन करके एक नई स्टेट बनानी है जिसका हम नाम देंगे स्टेट ए सी। ऑलराइट, तो इसका अभी हम जो टेबल है वो बना लेते हैं यहाँ पे। तो अपनी स्टार्टिंग स्टेट ए थी, उसको हमने कंबाइन कर लिया यहाँ पे सी के साथ, तो हम उसको नाम दे देंगे स्टेट ए सी, ठीक है। स्टेट ए सी के अंदर अगर हमें इनपुट जीरो मिलता है यहाँ से, तो हम कहाँ पे जा रहे हैं? स्टेट बी में जा रहे हैं, ठीक है, बी। और इनपुट वन मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट सी में, लेकिन स्टेट सी कोई है ही नहीं, अभी हमने कंबाइन करके स्टेट ए सी बना ली, तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेट ए सी। ऑलराइट, तो हमने स्टेट ए सी का देख लिया, अभी स्टेट बी में देखते हैं। स्टेट बी में कहाँ जा रहे हैं हम? जीरो के मिलने के बाद हम जा रहे हैं स्टेट बी में, और वन का मिलने के बाद जा रहे हैं हम स्टेट डी में, तो बी और डी, ठीक है। व्हाट अबाउट डी? अभी हमने ए सी कवर कर लिया, बी कवर कर लिया, अभी स्टेट डी। स्टेट डी में क्या हो रहा है वो देखते हैं। तो स्टेट डी के अंदर अगर इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, और इनपुट वन आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ई में। ओके, और स्टेट ई के अंदर क्या हो रहा है, हमने बी कवर कर लिया, डी कर, कवर कर लिया, अभी स्टेट ई बाकी है। तो स्टेट ई में अगर इनपुट मिल रहा है जीरो तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, ऑल राइट। और अगर वन मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट सी में, लेकिन स्टेट सी है नहीं अभी, अभी बन गई वो स्टेट ए सी, तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेट ए सी। तो ये हो गया अपना इक्विवेलेंट डी एफ ए का ट्रांजिशन टेबल जो मिनिमाइज्ड वर्जन है उसका, ठीक है। तो अभी हम इसे ड्रॉ करेंगे। तो स्टार्टिंग में आती है अपनी स्टेट ए सी, इनपुट जीरो से हम जा रहे हैं स्टेट बी में, बराबर, और इनपुट वन मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट ए सी के अंदर, ऑल राइट। नेक्स्ट आती है स्टेट बी, उसके अंदर अगर हमें इनपुट जीरो मिल रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी के अंदर, और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट डी में, ऑल राइट। स्टेट डी में क्या हो रहा है, इनपुट जीरो आ रहा है तो हम जा रहे हैं स्टेट बी में, ओके, और इनपुट वन से हम जा रहे हैं स्टेट ई में, ओके। और स्टेट ई में क्या हो रहा है, इनपुट जीरो से हम जा रहे हैं स्टेट बी में और इनपुट वन से जा रहे हैं हम स्टेट ए सी में। तो इस तरह से जहाँ पे पांच स्टेट्स थी हमने उसे मिनिमाइज करके चार स्टेट्स में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much.